और ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का स्वागत है।
jmm के पूर्व विधायक Sarfaraz Ahmad सोमवार को Rajya Sabha के लिए नामांकन करेंगे। वो गठबंधन के उम्मीदवार के तौर पर चुनावी मैदान में उतरेंगे। सत्ताधारी गठबंधन के विधायकों की सी एम आवास पर हुई बैठक में ये फैसला किया गया।
बैठक के बाद jmm के केंद्रीय महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा कि तमाम विधायकों के साथ बैठक हुई और इसके बाद निर्णय लिया गया कि कल सुबह ग्यारह बजे Sarfaraz Ahmad अपना पर्चा दाखिल करेंगे। आपको बता दें कि Sarfaraz Ahmad गिरिडीह के गांडे सीट से विधायक थे। पिछले साल इकतीस दिसंबर को उन्होंने इस्तीफा दिया था।
देखिए, Rajya Sabha के लिए गठबंधन दल ने congress, राजद, माले और झामुमो के सभी गठबंधन के साथियों का सर्वसम्मत उम्मीदवार Sarfaraz Ahmad जी हुए हैं। कल वो अपना नामांकन दाखिल करेंगे।
चूंकि चुनाव, हाँ चुनाव नज़दीक है ना, तो और भी बातें हो रही थी। सभी विधायक अपने अपने क्षेत्र की बातें कर रहे थे, किनके यहाँ शिलान्यास है, लोकार्पण है, किनके यहाँ क्या दिक्कतें हैं। माननीय मुख्यमंत्री जी सामने मिले तो सब लोगों ने अपनी अपनी बातें रखी।
तीसरा जो एक नॉमिनेशन पर खरीदा गया है पर्चा, क्या फिर एक हॉर्स ट्रेडिंग फिर से एक बार हो सकती है?
हाँ, उसके बारे में यहाँ कोई चर्चा नहीं हुई। मार्केट मैंने मीडिया के माध्यम से जानकारी जो मिली है, बस वही बात है। आपस में लोग बातचीत कर रहे थे कि भाई वो आदमी है कौन, कोई जान नहीं रहे हैं कौन है, किस पार्टी से है, लेकिन उस पर कोई ऐसी चर्चा नहीं हुई, सार्वजनिक कोई चर्चा नहीं हुई।
देखिए, कुल मिलाकर के अभी स्थितियां हैं वो अलग अलग राज्यों में कोई सीटों पे सिचुएशन हो सकता है, लेकिन पूरे देश भर में एक कमोबेश सहमति बन गई है कि भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ जो दल है और जहां भी हैं वो एक सामूहिक चुनाव लड़ रहे हैं। लगातार कुछ इक्का दुक्का एक्सेप्शन हो सकते हैं, अपवाद हो सकते हैं, लेकिन मूल उद्देश्य और पूरे देश में देखें दिल्ली से लेकर के जहां तक बाकी सारे राज्यों के आ रहे हैं, यू पी तक के भी बाकी चीज़ों में यही स्पष्ट है।
ने कहा कि हमारी तो आवश्यकता है भी नहीं, वो सीट congress की थी। हालात ऐसे बने कि सीट जेएम को चला गया। हम लोगों ने बड़ा दिल दिखाया और जो सीट गया है सरफराज साहब को कोई एहसान नहीं किया उन्होंने, उन्होंने त्याग दिया विधानसभा, उसके बाद ये सीट गया। हमने साफ साफ चंपई सोरेन जी को, आलमगीर साहब को और राजेश ठाकुर को कह दिया है लोकसभा में एक अल्पसंख्यक सीट को मिलना चाहिए।
इरफान भाई ने सभी रिलीजन को लेते हुए, सभी चीज़ों को लेते हुए एक निर्णय लिया है कि उन्होंने एक प्रस्ताव रखा कि उन्होंने एक प्रस्ताव रखा कि उस प्रस्ताव में उन्होंने रखा कि अगर उम्मीदवार हो तो सभी कास्ट को देखते हुए, सभी एक्सटेंट्स को देखते हुए हो, तो उन्होंने एक प्रस्ताव दिया।
आगामी Rajya Sabha चुनाव और लोकसभा चुनाव के मद्देनजर सत्ता पक्ष और विपक्ष।